सो, बच्चों इस वीडियो में हम बात करेंगे अपने political science chapter number five संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि UNO यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन के बारे में। इससे पहले हमने चैप्टर नंबर थ्री और चैप्टर नंबर फोर वो कंप्लीट कर लिया है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और वीडियो आपको बैक टू बैक मिल रही है। I hope कि आपको काफ़ी अच्छी भी लग रही होगी। तो इसी बात पे अगर आप चैनल पे नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ये सीरीज अब रुकने वाली नहीं है। इसके साथ ही कार्टून वाली, मैप वाली और क्वेश्चन आंसर से जुड़ी लॉन्ग क्वेश्चन, शॉर्ट क्वेश्चन सभी आपको इस चैनल पे प्रोवाइड कराई जाएगी। साथ ही टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना बिल्कुल ना भूलेगा, क्योंकि सभी पीडीएफ सिर्फ उसी पर मिलेगी और कहीं पर भी आपको नहीं मिलेगी। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा सबका, आप देखिए और प्लेलिस्ट में चेक कीजिए, सभी आपको वीडियो प्रोवाइड करा रखी है। तो चलिए फिर बच्चों आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। My name is sharukh saifi and welcome to our YouTube channel quickprep. बच्चों यहाँ पर एक इंफॉर्मेशन दे देता हूँ, ये वाला जो चैप्टर है ना UNO United Nation of Organization, इसके अंदर सबसे ज्यादा फुल फॉर्म से रिलेटेड क्वेश्चन वन मार्क में पूछे जाते हैं। तो इसी कारण शुरुआती जो आपके MCQ क्वेश्चन आएंगे वो सभी के सभी फुल फॉर्म से रिलेटेड होंगे, क्योंकि इसके अंदर यूनाइटेड नेशन की जितनी भी एजेंसी है मैंने सभी के फुल फॉर्म यहाँ पर डाल दी है, तो आप अच्छे से याद कर लेना। मैं वन बाय वन आपको जल्दी से बता देता हूँ, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, सबसे पहले हम बात करते हैं यूनेस्को की, यानी कि यूएनईएससीओ। तो देखिए इसकी क्या फुल फॉर्म है बच्चों, United Nations Educational Scientific and Cultural Organization. Second question है यूनिसेफ। तो बच्चों इसकी जो फुल फॉर्म है वो है यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रंस फंड। तीसरी बात करते हैं UNO की, तो UNO तो चैप्टर का नाम भी है, तो इसलिए इसकी तो हर बच्चे को पता भी होनी चाहिए, तो यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन। वहीं फोर्थ क्वेश्चन में IILO के बारे में बात करें तो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। बच्चों ये वाली जो फुल फॉर्म है ना वो एग्जाम में बहुत बार पूछी भी जा चुकी है, तो इस वाले को आप इंपॉर्टेंट लिस्ट में गिन सकते हो। क्वेश्चन नंबर फाइव है WTO की फुल फॉर्म। तो देखिए ये भी एग्जाम में बहुत बार पूछी गई है, तो world trade organization यानी विश्व व्यापार संगठन, तो ध्यान रखना। और बच्चों ये वही है जहां पर नाइन इलेवन की घटना हुई थी, जब दो प्लेन इसी बिल्डिंग से टकराकर गिरे थे, तो याद रखना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है यूएनएचसीआर, तो इसकी क्या फुल फॉर्म है, देखिए United Nations High Commissioner of Refugees, ये जो संस्था है वो शरणार्थियों के लिए काम करती है। क्वेश्चन नंबर सेवन है यूएनडीपी की फुल फॉर्म, तो इसकी जो फुल फॉर्म है वो है the United Nations Development Programme. वहीं क्वेश्चन नंबर एट UNCTAD की फुल फॉर्म है United Nations Conference on Trade and Development. Question number nine है आईएमएफ की फुल फॉर्म, वो है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। और लास्ट जो है वो है WHO, जिसकी फुल फॉर्म है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। तो आप इन दस की दस फुल फॉर्म याद रखना बच्चों, कोई भी एग्जाम में पूछ ली जा सकती है।
और इन सब का जो जिक्र है आपको क्वेश्चन आंसर की सीरीज में जो स्पेशली चार नंबर और छः नंबर से रिलेटेड है उनमें सभी में आपको मिलेगा और कंप्लीट आपको इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। तो अभी के लिए आपका ये काम है कि आपको सभी की सभी इंफॉर्मेशन पता होनी चाहिए। तो अब यहाँ से आपको ऑप्शन वाले मिलेंगे। तो इलेवेंथवा क्वेश्चन है कि 24 अक्टूबर 1945 में UNO की स्थापना के समय कुल सदस्यों की संख्या कितनी थी। एक तो आपको एक नंबर यहीं पता चल जाता है कि हाँ 24 अक्टूबर 1945 को UNO की स्थापना हुई थी। अब बात यह आती है कि इसके कुल सदस्य कितने थे। ऑप्शन देखिए 30, 35, 41 या फिर इक्यावन। तो बच्चों इसका जो करेक्ट आंसर है वो है इक्यावन सदस्य थे जब UNO की स्थापना हुई थी। और 30 अक्टूबर 1945 को ही भारत जो था वह भी UNO का सदस्य बन गया था। तो ये आप याद रखना। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है बच्चों की भारत जो है वो UNO का हिस्सा बना था, कब बना था? तो लो अभी तो मैंने आपको बता ही दिया, कोई बात नहीं, यहाँ पर तो सब जायज है, लेकिन एग्जाम में अगर आप भूल गए तो वो अच्छा नहीं होगा, ठीक है ना। तो ऑप्शन देखिए 30 अक्टूबर 1945, 24 अक्टूबर को, 25 को या फिर 21 को। तो अच्छे से आप जानते हैं ऑप्शन नंबर ए जो है 30 अक्टूबर 1945 को भारत UNO का हिस्सा बना था। अब आता है एक बढ़िया वाला क्वेश्चन, ये थोड़ा लॉजिकल है क्योंकि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था अब की बार बोर्ड की तरफ से logical, case study, critical thinking ऐसे क्वेश्चन की भरमार ज्यादा होगी। तो अपना जरा दिमाग लगाना अच्छे से कि सुरक्षा परिषद में सदस्यों की संख्या है कितनी है। ऑप्शन देखिए, ए बात करता है पांच अस्थायी है और दस स्थायी है, बी बोलता है कि पांच स्थायी है और दस अस्थायी है, सी बात करता है कि दस स्थायी है और पंद्रह अस्थायी है, वहीं डी बात करता है कि पंद्रह स्थायी है और पांच अस्थायी है। तो सुरक्षा परिषद आप जानते हो कि यह UNO का एक अंग है, तो इसके अंदर जो सदस्यों की संख्या है ना वो करेक्ट आंसर देखिए पहले कि सभी एक जैसे लग रहे हैं। ऑप्शन नंबर बी जो है वो इसका करेक्ट आंसर है कि इसके अंदर पांच जो सदस्य है वो तो स्थायी है और दस जो सदस्य है वो अस्थायी होते हैं जिन्हें हर दो साल के लिए चुना जाता है। और भारत को भी अभी हाल ही फिलहाल में चुना गया था UNO की सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य है। लेकिन अब ये बात आती है कि ये जो पांच स्थायी सदस्य हैं वो कौन-कौन से हैं। तो देखिए बच्चों, फ्रांस, ब्रिटेन, अमेरिका, चाइना और रूस। तो ये पांच सदस्य हैं जिन्हें स्थायी सदस्य मिली हुई है सुरक्षा परिषद के अंदर और इनके पास वीटो प्राप्त है। वीटो का मतलब ये होता है कि अगर कोई प्रस्ताव आता है UNO के अंदर और जब इन पांचों में से किसी भी एक सदस्य का वीटो लग जाता है तो वो प्रस्ताव रद्द हो जाता है बिना किसी चर्चा के। तो इसलिए इतनी पावर है वीटो के अंदर, तो आप ध्यान रखना। और भारत पूरी तरीके से एलिजिबल है UNO का स्थायी सदस्य बनने के लिए, लेकिन जो चाइना है ना वो बार-बार अपनी टांग अड़ाता रहता है, वो भारत को नहीं बनने देता।
तो अभी आपको क्वेश्चन आंसर सीरीज में भी बड़ा वाला जो क्वेश्चन है वो वाला आएगा कि भारत क्यों नहीं बन पा रहा या इसके पीछे क्या रीजन हो सकते हैं, वो आपको पक्का अच्छे से पता चलेगा। ठीक है बच्चों, क्वेश्चन नंबर 14 बात करता है कि इनमें से कौन सा संयुक्त राष्ट्र संघ का अंग बजट को पारित करता है। यह है मजेदार क्वेश्चन। ऑप्शन देखिए बच्चों, सुरक्षा परिषद है, महासभा है, सचिवालय है या फिर आर्थिक और सामाजिक परिषद है। तो अक्सर बच्चे क्या करते हैं, ऑप्शन नंबर डी पे क्लिक कर देते हैं, क्योंकि बजट की बात आई तो क्या पता इकोनॉमिक्स से जुड़ा हो, तो यहाँ पर आर्थिक है तो शायद हो सकता है। लेकिन बच्चों ये जो है ना वह महासभा को देता है और महासभा बजट को पारित करती है। तो आप याद रखना ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 15 के बारे में बात करते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है। ये भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। ऑप्शन देखिए, न्यूयॉर्क में है, हेग में है, नॉर्वे में है या फिर हंगरी में है। तो बच्चों इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, हेग में अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय है और हेग जो है वो नीदरलैंड में है। तो आप याद रखना इसके बारे में भी। क्वेश्चन नंबर 16 है कि UNO की सुरक्षा परिषद के संदर्भ में कारण सहित विषम की पहचान करनी है आपको। तो देखिए ऑप्शन देखिए, पहले ऑप्शन ए बात करता है भारत, बी बोलता है अमेरिका, सी कहता है चीन और डी बात करता है फ्रांस। अब इसके अंदर से हम विषम को कैसे पहचाने? विषम मतलब ऑड, कि इनमें से ऐसा कोई एक ऑप्शन है जो तीन ऑप्शन से अलग है और उसका रीजन भी है कि वो क्यों अलग है। तो क्या आप बता सकते हो? अगर आपके माइंड में आंसर आ चुका है तो आप कमेंट कर देना, अगर नहीं आया तो यहाँ पे तो मैं आपको एक्सप्लेन कर ही रहा हूँ। तो सबसे पहले इसका करेक्ट आंसर जानते हैं। तो बच्चों ऑड जो है ना वो भारत है। अब वो क्यों है, इसका रीजन है क्योंकि अमेरिका, चीन और फ्रांस इन तीनों ही सदस्य के पास सुरक्षा परिषद के अंदर स्थायी सदस्यता प्राप्त है, लेकिन भारत के पास स्थायी सदस्यता प्राप्त नहीं है, इसी कारण यह ऑड हो जाता है, यानी कि विषम हो जाता है। तो हमने कारण भी दे दिया और विषम को भी पहचान लिया। तो आप जरा ध्यान रखना, ऐसी क्वेश्चन ज्यादा डिमांड होती है एग्जाम में। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। अब आता है बच्चों अगला क्वेश्चन सिर्फ आप बच्चों के लिए, और ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं आपको कह रहा हूं कि एग्जाम में आ ही जाएगा। क्वेश्चन नंबर 17 है कि प्रेजेंट टाइम में UNO के जो महासचिव है उनका क्या नाम है और वह किस देश से रिलेटेड है, संबंधित है। तो आप मुझे कमेंट में जरूर बताना, क्योंकि करंट वाले क्वेश्चन एक ना एक एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, इसलिए आपको नॉलेज होना भी जरूरी है। क्वेश्चन नंबर 18 है कि वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्य देशों की संख्या कितनी है। यह भी एक मजेदार क्वेश्चन है। ऑप्शन देखिए, 192, बी है 193, सी है 194, डी है 195। तो क्या होना चाहिए इसका करेक्ट आंसर? जी हाँ, ऑप्शन नंबर बी 193 प्रेजेंट टाइम में UNO के टोटल सदस्य हैं। अब बात आती है कि 193 वाली जो कंट्री है ना, उसका क्या नाम है, क्या आप बता सकते हो? चलो बता दो, कोई बात नहीं, थोड़ा आपको भी पता होना चाहिए ये चीजें, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर 19 के बारे में बात करते हैं कि विश्व बैंक की स्थापना औपचारिक तौर पर कब हुई थी, ऑफिशियली तरीके से। ऑप्शन देखिए, 1945 में, 1944 में, 1942 में या फिर 1941 में। तो क्या होना चाहिए करेक्ट आंसर? जी हाँ, ये तो सबको पता ही होगा कि 1944 में विश्व बैंक यानी कि वर्ल्ड बैंक की स्थापना की गई थी। अब आता है हमारे इस लेसन का लास्ट क्वेश्चन, जिसका नाम है कि विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई थी। तो देखिए ऑप्शन, उन्नीस सौ चौरानवे में, उन्नीस सौ पचानवे में, उन्नीस सौ छियानवे में या फिर उन्नीस सौ सत्तानवे में। कब हुई थी बच्चों? जी हाँ, उन्नीस सौ पचानवे में विश्व व्यापार संगठन यानी WTO की स्थापना की गई थी। और ये जो क्वेश्चन है वो काफी पॉपुलर है, हर बार यूनिट टेस्ट से लेकर प्री बोर्ड में, बोर्ड में या फिर फर्स्ट सेकंड टर्म के एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो इसलिए इस क्वेश्चन को तो आप मार्क कर लीजिएगा, इजी भी है और बस आपको याद रखना है as a long term memory. तो बच्चों ये थे हमारे चैप्टर नंबर 5 संयुक्त राष्ट्र संघ से जुड़े टॉप 20 क्वेश्चन। तो आई होप कि बच्चों आपको ये वीडियो काफी अच्छी लगी होगी। आप वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल ना भूलेगा। पीडीएफ के लिए आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कीजिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।